हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है सरफेसिंग, जो एक नॉवल है जिसे Margaret Atwood के द्वारा लिखा गया था, जिनका जन्म 18 नवंबर 1939 में कनाडा में हुआ था और उनकी डेथ 2019 में हुई थी। ये एक कैनेडियन नॉवलिस्ट हैं और इनको बुकर प्राइज़ भी मिल चुका है। ये इनकी सेकंड नॉवल थी और इसको पब्लिश करवाया गया था 1972 में और इस टॉपिक का थीम है सेपरेशन एंड फेमिनिज्म और इसका सेटिंग रखा गया है क्यूबिक में। इस टॉपिक में बताया गया है कि नरेटर के पापा क्यूबिक नामक प्लेस से मिसिंग हो जाते हैं अचानक, जहां नरेटर उन्हें अपने दोस्तों के साथ खोजने के लिए जाती है, उनके छानबीन में जाती है तथा नरेटर अपने बीते हुए समय को भी याद करती है, उनके इंसिडेंट, बीते हुए इंसिडेंट को याद करती है और कुछ टाइम के लिए डिप्रेशन में भी चली जाती है। और साथ ही साथ इस टॉपिक में कुछ फिल्म तथा कुछ आर्टिस्टिक वर्क के बारे में भी बताया गया है। तो चलिए इसके मेन कैरेक्टर्स के बारे में जान लेते हैं। हमारा फर्स्ट कैरेक्टर है the narrator, जिसका नाम यहाँ पर बताया नहीं गया है, जो कि एक आर्टिस्ट रहती है, जो नरेटर का बॉयफ्रेंड रहता है। एना नरेटर्स की एक दोस्त रहती है और डेविड ये एना का हस्बैंड रहता है और ये एक फिल्म मेकर रहता है, जो कि जो के साथ मिलकर एक फिल्म को कंपोज करते हैं, कर रहे होते हैं, जिसका नाम होता है random sample. Okay, Paul narrators के पापा के अच्छे खासे दोस्त थे, क्लोज फ्रेंड थे। नरेटर्स की माँ के बारे में बताया गया जिनकी डेथ हो चुकी है ब्रेन ट्यूमर की वजह से, और नरेटर्स के फादर जो कि रिसेंटली अभी मिसिंग हो गए हैं, और एक फेक हस्बैंड के बारे में बताया गया है जो कि नरेटर का एक्स लवर होता है, जिसका ऑलरेडी मतलब जो उसका जो एक्स लवर होता है उसका ऑलरेडी शादी हो चुका होता है, फिर भी नरेटर के साथ उसका संबंध होता है, जिस कारण से नरेटर प्रेग्नेंट हो जाती है और बाद में उसे फोर्स किया जाता है उसके एक्स लवर के द्वारा, जिस कारण से नरेटर को अपना एबॉर्शन करवा लेना पड़ता है। और हमारा लास्ट कैरेक्टर है इसमें इवांस, जो कि एक अमेरिकन एक्सपीरियंस गाइड है। इस टॉपिक में हम लोग जानेंगे नरेटर अपने पापा को खोजने के लिए अपने दोस्तों के साथ अपने नेटिव प्लेस में जाती है। फिर जानेंगे वहाँ नरेटर के पापा के दोस्त से उसकी मुलाकात होती है और फिर एक गाइड से होती है। फिर जानेंगे हम लोग जो नरेटर है और उसके दोस्त है वो उसके पापा के केबिन में जाते हैं, जो कि एक आइलैंड में उनके पापा का केबिन होता है। फिर वहाँ जाने के बाद ये लोग सबूत खोजते हैं, क्लू खोजते हैं, ओके, और इन्हें बहुत टाइम खोजने के बाद कुछ नहीं मिलता है तो इसके जो दोस्त होते हैं वो रिटर्न वापस आ जाते हैं, लेकिन जो नरेटर है वो अकेले वहाँ रहते हैं। और लास्ट में बाद में पता चलता है कि पुलिस को नरेटर के पापा की लाश मिली है, जिनका कुछ समय पहले एक्सीडेंट होने की वजह से उनकी डेथ हो चुकी थी। तो चलिए इस टॉपिक को हम लोग डिटेल से समझते हैं, इसके समरी को हम लोग समझते हैं। नरेटर, जिसका नाम यहाँ पर नहीं बताया गया है, जो कि क्यूबिक एक जगह है, उसके आसपास के ही टाउन में रहती है। एक दिन नरेटर को पता चलता है कि उसके पापा गायब हो गए हैं, वे कहीं मिल नहीं रहे हैं, पता नहीं चल रहा है वे अचानक कहाँ चले गए। तो नरेटर क्या करती है उसके बाद अपने दोस्त एना, एना का हस्बैंड और नरेटर का अपना बॉयफ्रेंड जो के साथ ये सभी मतलब ये चारों अपने होम टाउन जाते हैं, मतलब नरेटर के होम टाउन जाते हैं, जहाँ से नरेटर नरेटर के पापा मिसिंग हुए थे। ये सभी उनका पता लगाने के लिए वहाँ पर जाते हैं। जब वे होम टाउन में अपने पापा के दोस्त पॉल से मिलती है, कौन? नरेटर, इस उम्मीद में कि कुछ इन्फॉर्मेशन मिल सके उसके पापा के बारे में, पर पॉल के पास कुछ खासा इन्फॉर्मेशन नहीं होता है जिससे कि नरेटर को कुछ मदद मिल सके। फिर नरेटर एक गाइड को भाड़े पर रखती है जिससे उस स्थान के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होता है, पूरी जानकारी होती है। ये गाइड इन चारों को एक आइलैंड में ले जाता है, जहाँ जो आइलैंड एक झील के बीचों बीच में होता है। यहीं पर एक केबिन में नरेटर के पापा रहा करते थे। नरेटर सबसे पहले तो सभी के लिए डिनर बनाती है तथा फिर वे सभी कोई सर्च करने लगते हैं, जानकारी इकट्ठा करने की कोशिश करते हैं, पर कुछ भी हाथ नहीं लगता है। फिर नरेटर को उसी रूम में पेपर का कुछ टुकड़ा मिलता है जो ज़्यादा संख्या में फटे बिखरे पड़े हुए थे। उसमें कुछ अजीब तरह से पेंटिंग किए हुए थे, उसमें कुछ लेटर्स भी मेंशन किए हुए थे। ये सब देखकर नरेटर को ऐसा लगने लगता है कि कहीं उसके पापा पागल तो नहीं हो गए थे, क्योंकि उनके चित्र, उनके द्वारा बनाए गए चित्र तथा लेटर्स का कोई भी स्पेशल मीनिंग निकल नहीं रहा था। फिर नरेटर सोचते सोचते कुछ अपने पास्ट मतलब अपने बीते हुए समय के बारे में सोचने लगते, उसे ख्याल आने लगता है। उसे याद आता है कि उसकी माँ जो कि अभी मर चुकी है, और वह मरी थी किस वजह से? ब्रेन ट्यूमर की वजह से उसकी डेथ हो गई थी। तथा वह अपने एक्स लवर के बारे में भी सोचती है कि उसका एक्स लवर जो कि पहले से शादीशुदा था, फिर भी उसके साथ उसका संबंध था जिससे वह प्रेग्नेंट हो गई थी। जब उसका एक्स लवर एबॉर्शन के लिए फोर्स करने लगता है तो मजबूरन नरेटर को अपने बच्चे का एबॉर्शन करवाना पड़ता है, मतलब उसे एबॉर्शन करवा लेना पड़ता है। उस चीज़ को लेकर वो अब भी बहुत ही ज़्यादा दुखी है। फिर वो सोचती है कि उसका जो बॉयफ्रेंड जो है, जिसने उसे प्रपोज़ किया है, वह उससे प्यार करती है या नहीं करती है, इस बात पर भी वह काफ़ी कंफ्यूज है, क्योंकि वह एक बार धोखा खा चुकी थी तथा वह यह भी देख रही थी कि उसकी जो फ्रेंड एना, वह अपने हस्बैंड डेविड को खुश करने के लिए हमेशा कोशिश में रहती थी, हमेशा तत्पर रहती थी, परंतु उसका जो हस्बैंड था एना को मारता पीटता था। साथ ही साथ डेविड एक लस्टफुल पर्सन भी था, क्योंकि उसका संबंध दूसरे लड़कियों के साथ भी था। तो ये सारा कंडीशन को देखकर इसका मन भी बहुत ही ज़्यादा चिंतित रहता था, क्योंकि इसे भी डर था कि इसके साथ फिर कहीं दोबारा यह घटना ना घट जाए। ओके, फिर नरेटर को लगता है कि उसके पापा तो वॉल पेंटर थे तथा उन पेंट में से उन्हें कुछ रॉक पेंटिंग्स भी मिलते हैं, जिनके बारे में नरेटर के पापा रिसर्च कर रहे होते हैं। ये सभी चारों फ्रेंड उस रॉक वाले जगह पर जाते हैं जहां इन्हें इवांस जो गाइड होता है वो वहां पर ले जाता है। इस उम्मीद के साथ वे वहां पर जाते हैं ताकि उन्हें कुछ सबूत मिल जाए, पर पता चलता है कि ये जो रॉक पेंटिंग वाला लोकेशन है वह पानी के अंदर है। नरेटर कुछ हिम्मत जुटाकर पानी के अंदर जाती है, पर वहाँ उसे कुछ भी नहीं मिलता है, बल्कि उसे अपने बीते हुए समय, अपने मरे हुए बच्चे की याद आने लगती है और वह बहुत ही ज़्यादा घबरा जाती है और फिर से पानी के सतह पर वापस आ जाती है। चूँकि टाइम कुछ टाइम बीत चुका था, इसके जो फ्रेंड लोग थे उन लोगों का प्लान था कि वहाँ पर कुछ दिन रुकेंगे और वहाँ पर जो फिल्म है रैंडम सैंपल उसके बारे में कुछ शूट करेंगे, पर ऐसा कुछ भी होता नहीं है। जब सबूत ही मिलने नहीं लगता है तो सभी कोई निराश हो जाते हैं और उसके जो दोस्त होते हैं नरेटर के, वे सभी वहाँ से वापस चले आते हैं, सिवाय नरेटर को छोड़कर। नरेटर वहाँ रहती है और उसे अपने पास्ट टाइम बार बार ख्याल आता है, जिस वजह से वह थोड़ी मेंटल डिप्रेशन में चली जाती है। वो अजीबोगरीब हरकतें करने लगती है, अपने कपड़े लत्ते फाड़ने लगती है, जानवरों जैसा बिहेव करने लगती है, जानवर का खाना खाने लगती है, घास फूस खाने लगती है। ओके, फिर क्या होता है, कुछ टाइम के बाद धीरे धीरे उसे अपना जो बॉयफ्रेंड जो उसके बारे में उसे ख्याल आने लगता है और वह सोचने लगती है कि शायद जो उससे प्यार करता है वह उसके साथ रह सकती है। वह धीरे धीरे क्या होता है, ये सब सोचने के कारण उसका मेंटल डिप्रेशन होता है वो ठीक होने लगता है। कुछ टाइम बाद जो नरेटर का जो बॉयफ्रेंड होता है वो गाइड के साथ वापस आता है नरेटर से मिलने के लिए। साथ ही साथ उसी समय वहाँ पर पुलिस भी आ जाती है और बताती है कि नरेटर की पापा की लाश मिली है, उनका कुछ दिन पहले एक एक्सीडेंट की वजह से डेथ हो चुका है। उसकी लाश पुलिस बरामद करके लाई है। उसके बाद नरेटर को जो तथा बाकी फ्रेंड आकर वहाँ से बोट में ले जाते हैं। अब नरेटर को लगता है कि वह वाकई सच में जो से प्यार करती हुआ उसके साथ रह सकती है, अपना जीवन को गुजार सकती है, जो उसे धोखा नहीं देगा। और इस तरीके से ये जो टॉपिक है वो फिनिश हो जाता है।